नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata और आप सभी लोगों का Beauty tips Namrata चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि लेडीजों का त्यौहार आने वाला है, वो है दोस्तों करवा चौथ। और करवा चौथ के त्यौहार पर हर एक लेडीज यानी हर एक लेडीज जो शादीशुदा लेडीजें हैं, वो हर एक यही चाहती है लेडीजें कि मैं सबसे ज़्यादा सुंदर दिखूं। और सभी लोग अपने चेहरे को सुंदर, खूबसूरत, बेदाग बनाना चाहते हैं। और इसके लिए आप लोग क्या जाते हैं, पार्लर जाते हैं और वहाँ ढेरों पैसे खर्च करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको अपने चेहरे को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत यानी कि गोरा, सुंदर, चमकदार बनाना चाहते हैं तो आज मैं आपको सिंपल सा नुस्खा बताऊंगी। इस नुस्खे को आप करिए, ये मात्र एक रुपए का नुस्खा है, बाकी का सामान आपको अपने घर पर ही मिल जाएगा। और ये नुस्खा आपके चेहरे को खूबसूरत बेदाग बना देगा, चेहरे के सारे दाग धब्बों को गायब कर देगा। तो चलते हैं वीडियो को, और वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना। तो चलिए दोस्तों चलते हैं वीडियो की ओर। तो सबसे पहली सामग्री यहाँ पर लेना होगा, ये है दोस्तों Shampoo. ये मैंने कौन सा Shampoo लिया है, ये मैंने लिया है क्लिनिक प्लस। आपके पास में इसके अलावा जो आप यूज करते हो Shampoo, आप वो ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे मैंने ये Shampoo ले लिया है और इस Shampoo का एक पाउच मैं इसमें डाल दूंगी। अगर आप Shampoo की जगह पर आप फेस वॉश भी ले सकते हैं, अगर आपके पास में फेस वॉश है, मतलब बहुत से लोग Shampoo नहीं लगाना चाहते चेहरे पर, तो आप लोग फेस वॉश ले सकते हैं, जो भी आपके पास में माइल्ड फेस वॉश हो। तो यहाँ पे मैंने एक पाउच Shampoo ले लिया है और अब इस Shampoo को मैंने डाल दिया है कटोरी में। अगर आप चम्मच से नापेंगे तो एक चम्मच। तो ठीक है दोस्तों, आप कोई सा भी Shampoo ले सकते हैं। अब इसके बाद में इसमें हमें दूसरी सामग्री डालनी है, वो है दोस्तों चावल का आटा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने लिया है चावल का आटा, यानी कि राइस का आटा, राइस फ्लोर। तो आप इस चावल के आटे को अपने घर पर ही बना सकते हो। आप अपनी मिक्सी से, यानी मिक्सी के जार में चावल को डालिए और इसका बारीक सा पाउडर बना लें, और मार्केट में भी आपको चावल का आटा मिल जाएगा। तो चलिए, यहाँ पे मैंने करीबन एक चम्मच चावल का आटा इसमें डाल दिया है और अब इसको हम करेंगे मिक्स। दोस्तों, ये जो चावल है ये आपके चेहरे की मृत कोशिकाओं को निकालेगा, साथ ही साथ आपके चेहरे को गोरा करेगा, आपके चेहरे की गंदगी को साफ करेगा। तो चलिए और भी मैं इसमें सामग्री डालूंगी दोस्तों, क्योंकि चावल के आटे में होता है अमीनो एसिड और विटामिन, स्किन के लिए वाइटनिंग एजेंट का काम करता है और आपकी स्किन पर जमा हुई सारी गंदगी को निकाल फेंकता है। अब इसमें मैं डालूंगी दोस्तों, ये है हल्दी पाउडर। आप चाहें तो हल्दी पाउडर को अवॉइड कर सकते हैं, यानी कि स्किप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें एक चुटकी हल्दी डाल देंगे तो ये हल्दी आपके चेहरे को खूबसूरत बनाने में तेज़ी से काम करेगा। साथ ही साथ चेहरे पर जो भी इन्फेक्शन होगा, जो दाने होंगे, उन दानों को ये ख़त्म करेगा। जो बिल्कुल रबर जैसे दाने होते हैं चेहरे पर, उन दानों को ये बिल्कुल रिमूव कर देगा, यानी कि इन्फेक्शन को ख़त्म करेगा। आपके चेहरे पर जो धूल मिट्टी से बैक्टीरिया हो जाते हैं, उन बैक्टीरिया को भी एक ख़त्म करेगा। आपने देखा होगा शादीशुदा लड़कियां जिसकी शादी होती है तो हल्दी का उपटन लगाया जाता है, क्यों? रंग गोरा करने के लिए। तो इसलिए आप एक च-, एक चुटकी हल्दी इसमें ज़रूर डालें। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है लेमन यानी कि नींबू। यहाँ पे मैंने आधा नींबू ले लिया है और इस आधे नींबू का जूस हम इस सामग्री में डाल देंगे। दोस्तों ये जो नींबू होता है इसमें होता है साइट्रिक एसिड, जो कि हमारे चेहरे पर ब्लीच की तरीके से काम करता है। आपके चेहरे को ब्लीच करेगा, साथ ही साथ रोम छिद्रों को क्लीन करेगा, साफ करेगा और आपके चेहरे की सारी धूल मिट्टी गंदगी को बिल्कुल क्लीन करेगा। जो भी सामग्री मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ, ये सभी सामग्री आपके चेहरे को गोरा करेगा, निखार लाएगा आपके चेहरे में, आपकी जो चेहरे की स्किन है उसको भी ये टाइट करेगा। अब आप देख सकते हैं इन सभी चीज़ों को मैंने डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। और आपको अगर ऐसा लग रहा है कि ये जो पेस्ट है काफ़ी थिक है यानी कि गाढ़ा है, तो इसमें थोड़ा सा लेमन और ऐड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन करके तैयार हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा पतला पेस्ट हमें नहीं बनाना है। दोस्तों जो मैं नुस्खा आपको बता रही हूँ, इस नुस्खे को अगर आप यूज करेंगे तो इसका रिजल्ट आपको पहली बार में ही दिखेगा। इसे आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा गजब का और कमाल का नुस्खा है। अगर आप इसमें नींबू यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, इस नींबू की जगह पर आप टमाटर का जूस डाल सकते हैं इसमें। और टमाटर का जूस भी अगर आपको सूट नहीं करता है तो आप इसमें एलोवेरा जेल डाल सकते हैं। तो चलिए आपकी ये समस्या भी सॉल्व हो गई है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इन सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया है। लेकिन दोस्तों ये जो फेस पैक मैं आपको बता रही हूँ इसका रिजल्ट आपको पहली बार में ही दिखेगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, किसी भी प्रकार का केमिकल बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए आप बिल्कुल घबराएं बिल्कुल नहीं, आराम से इसको यूज कर सकते हैं। अब इसमें जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं सर्द हल्की हल्की ठंडक होने लगी है, सर्दी सी होने लगी है, तो थोड़ा सा हम क्या करेंगे, इसमें हम नारियल का तेल डाल देंगे। आप खुद देख सकते हैं ये नारियल का तेल जम चुका है। तो हमें क्या करना है, बिल्कुल जरा सा लेना है, यानी कि आधा टी स्पून से, यानी चौथाई टी स्पून आप इसमें एक चने के दाने के बराबर हमें ये तेल लेना है। ये देखिए आप देख सकते हैं मैंने कितना से लिया, बिल्कुल जरा सा, आपको जरा सा ही लेना है, क्योंकि ये जो नारियल का तेल है ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइजिंग देगा, साथ ही साथ हमारी स्किन को टाइट करेगा, ये हमारी स्किन को गोरा करेगा, साथ ही साथ हमारी स्किन को पोषक तत्व देगा। दोस्तों ये जो नुस्खा है ये आपके चेहरे पर, ये फेस पैक तो है ही है, और साथ ही साथ ये आपके चेहरे पर स्क्रब भी करेगा। कैसे करेगा मैं आपको बताती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये नुस्खा बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप चाहे इसको फेस पैक बोल लीजिए या फिर आप उपटन बोल लीजिए, कुछ भी बोल लीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा गजब का है और कमाल का है। चलिए तो इसको यूज कैसे करना है, आप इसे अपने फेस पर, अपने चेहरे पर इस पैक को लगाइएगा। आप देख सकते हैं इसका स्मूथनेस यानी कितना सॉफ्ट बना है। तो चलिए आप क्या करें, इस तरीके से जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ, आप अपने चेहरे पर, जैसे मैं अपने हाथों में बता रही हूँ, तो आप अपने चेहरे पर इस तरीके से इस पैक को लगा, पूरे यानी कि पूरे चेहरे पर लगा लीजिए। ये देखिए, इस तरीके से आप अपने पूरे चेहरे पर इस पैक को लगाइएगा। दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करना और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए नाइस वीडियो, तो मुझे पता चल जाएगा कि आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आप इस पैक को अपने चेहरे पर, गर्दन पर आप लगाइए और दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए। दो मिनट के लिए इसे आप ऐसे ही छोड़ दीजिए और दो मिनट के बाद में, दो मिनट से ज़्यादा आप ना लगाएं, दो मिनट के बाद में आप क्या करेंगे, सर्कुलर मोशन से इस तरीके से, ये देखिए सर्कुलर मोशन से आप मसाज करेंगे अपने चेहरे की, यानी कि स्क्रब करेंगे। स्क्रब आपको बिल्कुल हल्के हाथों से करना है। क्यों करना है? क्योंकि इसमें चावल का आटा मिला हुआ है। चावल के आटे के जो छोटे-छोटे कण होते हैं दोस्तों, ये कण आपको चुभ सकते हैं, तो इसलिए आप हल्के हाथों से करिए, सॉफ्ट हाथों से। इससे होगा क्या, आपका स्क्रब होगा, आपके जो ओपन पोर्च की प्रॉब्लम है वो, वो भी समाप्त हो जाएगी। आपके एक एक पोर्च ये बिल्कुल क्लीन कर देगा। अब आपको अगर ऐसा लग रहा है कि आपके चेहरे पर जैसे सूखापन आ गया है इसको मसाज करते हुए, तो आप थोड़ा सा हाथ में पानी लगा लें और अपने चेहरे पर दोबारा से मसाज करें। मसाज आपको लगातार 10 मिनट तक करना है और इसके बाद में 10 मिनट या 5 मिनट आप मसाज कर लीजिए और इसके बाद में आप क्या करें, इसे पानी से साफ कर दीजिए। दोस्तों इतना करके देखना, आपको इसका रिजल्ट then there यानी कि तुरंत दिखेगा पहली बार के ही प्रयोग से। अब मैं आपको विश्वास करना हो तो कर लीजिए प्लीज़ मेरी बातों पर, या मैं बहुत अच्छा नुस्खा आपको बता रही हूँ, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि मेरे बताने से क्या होता है आप लोग खुद ही समझिए, इसमें एक भी केमिकल नहीं है। जो मार्केट की चीज़ आप लेकर के यूज करते हैं उसमें बहुत सारे केमिकल होते हैं, जिससे कि आपके चेहरे पर रैशेस हो जाते हैं, दाने पड़ जाते हैं, या फिर आपके चेहरे पर एलर्जी, एलर्जी हो जाती है। तो आप ये नुस्खा यूज करिए। तो इस नुस्खे को आप क्या करेंगे, नहाने के पहले आप यूज कर सकते हैं, या फिर आपको दिन में किसी भी टाइम पर आप इसको यूज कर सकते हैं अपने चेहरे पर, गर्दन पर। तो आप इस नुस्खे को हफ्ते में दो बार अपने चेहरे पर यूज करिए और दोस्तों जब तक करवा चौथ का त्यौहार आएगा आप सबसे ज़्यादा खूबसूरत सुंदर दिखेंगी। दोस्तों इस नुस्खे से आपको क्या-क्या फायदे होंगे, ये आपके चेहरे की झुर्रियों को ख़त्म करेगा, झाइयों को ख़त्म करेगा, डार्क सर्कल को ख़त्म करेगा, साथ ही साथ आपकी स्किन पर ग्लोइंग लाएगा। और दोस्तों ये आपके चेहरे के सभी दाग धब्बों को खत्म करके आपके चेहरे को चमकदार, गोरा, खूबसूरत बना देगा। इस करवा चौथ के त्यौहार पर आप सबसे ज़्यादा सुंदर दिखेंगी और ये नुस्खा लड़के लड़कियां कोई भी यूज कर सकती हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।